Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आप सभी को studywithaim के द्वारा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ये प्रैक्टिस सेट आप सभी को अल्टरनेट डेज पर रात को आठ बजे प्रोवाइड कराया जाता है और अभी तक आठ प्रैक्टिस सेट आप सभी को ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए गए हैं। आज ये नवा प्रैक्टिस सेट है, तो जिन लोगों ने पुराने प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं, studywithaim पर प्लेलिस्ट अपडेट कर दी गई है, तो वहाँ पे आप विजिट करके अभी तक के सारे प्रैक्टिस सेट को एक साथ देख सकते हैं। और ये प्रैक्टिस सेट टोटली आईओ के पैटर्न पर तैयार किया गया है। हंड्रेड क्वेश्चन इस प्रैक्टिस सेट में रखे गए हैं, जिसमें बीस क्वेश्चन हिंदी के, इसके अलावा जीके जीएस, कंप्यूटर और उत्तराखंड के क्वेश्चन रखे गए हैं। यानी कि जिस पैटर्न पर आपका आगामी क्वेश्चन पेपर आयोग के द्वारा बनाया जाएगा, उसी पैटर्न पर ये प्रैक्टिस सेट हमारे द्वारा बनाया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्रैक्टिस सेट बन जाता है आपके आगामी Uttarakhand police, patwari, लेखपाल, forest guard व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु। तो आप सभी लोग हमारे इस प्रैक्टिस सेट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel studywithaim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी studywithaim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं क्विज़ के रूप में, तो आप कोई ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। सेशन का पहला क्वेश्चन है, प फ ब भ म डैश व्यंजन होते हैं। तो देखिए प फ ब भ म ये कौन से व्यंजन होते हैं? ये होते हैं आपके ओष्ठ्य व्यंजन। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। प फ ब भ म ओष्ठ्य व्यंजन होते हैं और इन व्यंजनों का उच्चारण करते समय ओष्ठ परस्पर सट जाते हैं, इसलिए ये ओष्ठ्य व्यंजन कहलाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रस निष्पत्ति की दृष्टि से भक्ति रस का आलंबन निम्नलिखित में से कौन नहीं हो सकता? तो देखिए रस निष्पत्ति की दृष्टि से भक्ति रस, भक्ति रस का आलंबन कौन नहीं हो सकता इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा पुत्र। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिसका शत्रु पैदा ही न हुआ हो के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो देखिए जिसका शत्रु पैदा ही न हुआ हो के लिए एक शब्द कौन सा हो जाएगा? अजात शत्रु। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मीन का पर्यायवाची शब्द है। तो देखिए मीन का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? मत्स्य, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, घनिष्ठता का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो देखिए घनिष्ठता का शुद्ध रूप बताना है कौन सा है, तो इसका शुद्ध रूप है घनिष्ठता। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित जोड़ों में से उत्तम पुरुष वाले जोड़े को पहचानिए। तो देखिए जो आपके जोड़े दिए हुए हैं उनमें से उत्तम पुरुष वाले जोड़े कौन से हैं ये पहचानना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैं हम। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है, उत्तम पुरुष वाला जोड़ा है मैं हम। जिन शब्दों को बोलने वाला अपने लिए प्रयोग करता है उसे उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम कहते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। जिन शब्दों को बोलने वाला अपने लिए प्रयोग करता है उसे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कटोरे भर उसने खीर खाई वाक्य में अनुबद्ध संबंध बोधक अव्यय कौन सा है? तो देखिए कटोरे भर उसने खीर खाई इस वाक्य में बताना है कि अनुबद्ध संबंध बोधक अव्यय कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भर, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाथी आता है यह वाक्य बहुवचन में होता है। तो देखिए हाथी आता है तो इसको बहुवचन में अगर हम लिखें तो किस प्रकार लिखा जाएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाथी आते हैं, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों की कहानियाँ लिखने वाले और चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार कौन थे? तो देखिए बच्चों की कहानियाँ लिखने वाले और चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार बताने हैं कौन थे, तो इसके रचनाकार थे प्राण कुमार शर्मा, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बच्चों की कहानियाँ ये कॉमिक्स है, तो इस कॉमिक्स को लिखने वाले और चाचा चौधरी पात्र के रचनाकार कौन कौन थे? प्राण कुमार शर्मा थे। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, कुल का अर्थ वंश होता है परंतु इसके समरूपी शब्द कुल का अर्थ होता है। तो देखिए कुल का अर्थ वंश होता है, आप सभी को पता है, लेकिन इसका समरूपी शब्द है कूल। तो कूल का अर्थ क्या होता है इनमें से बताना है आपको। गर्म होता है, किनारा होता है, खूंटी होता है या फिर नैपुण्य होता है। तो देखिए कूल का जो अर्थ होता है वो क्या होता है, किनारा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गहरा शब्द का भाववाचक संज्ञा रूप है। तो गहरा जो शब्द है इसका भाववाचक संज्ञा रूप क्या हो जाएगा, गहराई। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जय का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? तो देखिए जय का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, पराजय। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देशभक्ति में समास है। तो देखिए आपके सिलेबस में समास नहीं है तो आप इस क्वेश्चन को स्किप कर लीजिए। देशभक्ति में वैसे समास की बात करूं तो इसमें तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कायिक, मानसिक, आहार्य और सात्विक किसके भेद हैं? तो देखिए कायिक, मानसिक, आहार्य और सात्विक ये भेद हैं किसके? अनुभाव के। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अनुभाव रस के चार प्रमुख अंगों कौन कौन से? विभाव, अनुभाव, अभि अभिचारी और संचारी भाव में से एक है। ये ध्यान रखेंगे। अनुभाव रस के चार प्रमुख अंगों विभाव, अनुभाव, अभिचारी और संचारी भावों में से एक है। अनुभाव आश्रय के मन में स्थायी भावों को जागृत करने का कार्य करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, तो इनमें से आपका तद्भव शब्द क्या हो जाएगा? ओझा। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। यह उपाध्याय तत्सम शब्द से बना है। तो ये जो है ओझा, ये उपाध्याय तत्सम शब्द से बना हुआ है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण को पहचानिए। तो इनमें से विशेषण आपको पहचानना है। विशेषण कौन सा हो जाएगा इनमें से? ऐतिहासिक। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऐतिहासिक शब्द विशेषण है, जैसे कि ऐतिहासिक उपन्यास, ऐतिहासिक दस्तावेज, ये सभी आपके क्या होते हैं? विशेषण शब्द। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अवलंब अविलंब शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो देखिए अवलंब अविलंब शब्द युग्म का सही अर्थ क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर है सहारा शीघ्र। अवलंब का मतलब होता है सहारा और अविलंब का मतलब होता है क्या? शीघ्र। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है, कृष्ण ने कंस को मारा, इस वाक्य में कारक क्रमशः है। तो देखिए इस इस वाक्य में कौन सा कारक है ये बताना है। कृष्ण ने कंस को मारा वाक्य में, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्ता कर्म। इसमें एक तो कर्ता कारक है, दूसरा कर्म कारक है। कृष्ण ने कंस को मारा, ने जो है ये आपका कौन सा कारक है? ये आपका कर्ता है और आ, को जो है ये आपका कर्म कारक है। तो ये ध्यान में रखना है, कर्ता और कर्म दो कारक है इसमें। अगला क्वेश्चन है, जिसका वर्ण क्रम आदि लघु मध्य गुरु अंत लघु हो उसका गण होगा। तो देखिए जिसका वर्ण क्रम आदि लघु मध्य गुरु अंत लघु हो तो उसका गण क्या होगा? इसका राइट आंसर है जगण। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। सही गण जगण है और इनका प्रयोग वर्णिक छंदों में किया जाता है। जगण क्या होता है? जैसे कि आपको आ, आपके दोहे वगैरह लिखे जाते हैं तो कोई पंक्ति लिखी जाती है तो ऐसा शाइन आपको दिखता है ना, तो इसको जगण बोला जाता है। तो सही गण जगण है और इनका प्रयोग वर्णिक छंदों में किया जाता है। जो छंद लिखे जाते हैं उनमें इनका यूज़ किया जाता है, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य चुनिए। तो देखिए यहाँ पे आपको वाक्य दिए हुए हैं, इनमें से आपको शुद्ध वाक्य चुन लेना है। तो इनमें से शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा? वाह कितना सुंदर दृश्य है। ऑप्शन बीस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ये शुद्ध वाक्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन किस खंड के अंतर्गत आता है? तो देखिए स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र का जो वर्णन है ये किस खंड के अंतर्गत आता है? ये आता है आपके केदार खंड के अंतर्गत। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए उसका स्कंद जो पुराण है तो स्कंद पुराण में हिमालय को पांच खंडों में विभाजित किया गया है और इन्हीं खंडों में से एक खंड है केदार खंड, जिसका संबंध है गढ़वाल क्षेत्र से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के प्रथम परमवीर चक्र विजेता का नाम क्या था? तो देखिए उत्तराखंड के प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे? ये थे major Somnath Sharma. Option A यहाँ पे आपका राइट आंसर है। मेजर सोमनाथ शर्मा भारतीय सेना की कुमाऊं रेजिमेंट के चौथी बटालियन के कंपनी कमांडर थे, जिन्होंने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में के भारत पाक संघर्ष में अदम्य साहस का परिचय दिया था और ये परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है? देखिए पहाड़ों की रानी कहा जाता है मसूरी को, आप सभी को पता है, और यह हिमालय पर्वत की किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? शिवालिक श्रेणी के। तो मसूरी जो है ये हिमालय पर्वत के शिवालिक श्रेणी के अंतर्गत आता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और समुद्र तल से इसकी औसत ऊंचाई की बात करें तो लगभग इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 2005 मीटर। अगला क्वेश्चन है, शिव प्रसाद डबराल को जाना जाता है। देखिए शिव प्रसाद डबराल जो है इन्हें एक इतिहासकार के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। शिव प्रसाद डबराल उत्तराखंड के एक महान इतिहासकार थे और इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म 12 नवंबर 1912 को पौड़ी गढ़वाल में हुआ था और संघर्ष, संगीत, हुतात्मा, परिचय आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो कि आयोग द्वारा पूछी जा सकती है, इनको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भिलंगना नदी का उद्गम स्रोत है। तो देखिए भिलंगना नदी कहाँ से निकलती है? भिलंगना नदी निकलती है आपके खतलिंग ग्लेशियर से। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भिलंगना नदी का उद्गम स्रोत गौमुख से 50 किलोमीटर दक्षिण स्थित खतलिंग ग्लेशियर से है और भिलंगना उत्तराखंड की एक महत्वपूर्ण नदी है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, दसौली ग्राम स्वराज संघ के संस्थापक हैं। तो देखिए दसौली ग्राम स्वराज संघ इसके संस्थापक कौन है? इसके संस्थापक हैं चंडी प्रसाद भट्ट। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। और दसौली ग्राम स्वराज संघ की स्थापना कब होती है? वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना चंडी प्रसाद भट्ट ने की थी। कहाँ पर इसकी स्थापना की गई पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है गोपेश्वर में गोपेश्वर में इसकी स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल थे सुरजीत सिंह बरनाला। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और इन्होंने उत्तराखंड, पंजाब, आंध्र प्रदेश एवं अंडमान निकोबार द्वीप समूह में राज्यपाल एवं उपराज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस जनजाति द्वारा ऋतु प्रवास किया जाता है? तो देखिए कौन सी ऐसी जनजाति है जिनके द्वारा ऋतु प्रवास किया जाता है? ये जनजाति है भोटिया जनजाति। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। और भोटिया जनजाति उत्तराखंड के तिब्बत से लगे सीमांत इलाकों में निवास करती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गब्बर सिंह नेगी संबंधित हैं। तो देखिए गब्बर सिंह नेगी से संबंधित है, क्या संबंधित है ये बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विक्टोरिया क्रॉस। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। गब्बर सिंह नेगी प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश इंडिया आर्मी के सिपाही थे और इन्हें विक्टोरिया क्रॉस से नवाजा गया है। अगला क्वेश्चन देखें, गोरी गंगा काली नदी से किस स्थान पर मिलती है? तो देखिए गोरी और काली नदी का संगम कहाँ पर होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जौलजीबी में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। गोरी गंगा और काली नदी जो है इनका संगम जौलजीबी में होता है, जो कि कहाँ पर स्थित है? जौलजीबी पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। और यहीं पे जौलजीबी नामक स्थान पर काली और गोरी नदियों के संगम पर जौलजीबी मेले का आयोजन भी किया जाता है। और एक क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा जाता है कि जौलजीबी जो मेला है इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो आप कमेंट करके बताइएगा जौलजीबी मेले की शुरुआत किसके द्वारा की गई, जो कि पिथौरागढ़ जनपद में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जागर का अर्थ है। तो देखिए जागर का क्या अर्थ होता है? जागर का अर्थ होता है समाज को जगाने वाले जागरिया गीत, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और उत्तराखंड में एक प्रकार का धार्मिक गीत है जागर, जिससे समाज को जगाने का कार्य किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व है। तो उत्तराखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार बात करें तो उत्तराखंड का जनसंख्या जनसंख्या घनत्व कितना है? 159 है। और जो कि वर्ष अगर हम वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार बात करें तो वर्ष 2011 की जनगणना में यह घनत्व बढ़कर कितना हो गया? 189 हो गया। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और दिए गए विकल्पों में कोई भी विकल्प आपका करेक्ट नहीं है तो इसका जो उपयुक्त विकल्प हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। तो आपको याद रखना है 2011 की जनगणना के अनुसार है 189। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसका संबंध चिपको आंदोलन से है? तो देखिए चिपको आंदोलन से किसका संबंध है? गौरा देवी का संबंध है, आप सभी को पता है। और जो गौरा देवी हैं चिपको आंदोलन की जननी तथा चिपको वोमेन भी इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। तो देखिए अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदियों का संगम कहाँ पर होता है? रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौथिक का अर्थ है। तो देखिए कौथिक का क्या अर्थ होता है? कौथिक का अर्थ होता है मेला। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। कौथिक उत्तराखंड का परंपरागत महोत्सव है। यह प्रतिवर्ष आयोजित होता है और इसका आयोजन उत्तराखंड के अलावा अन्य राज्यों में भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में कृषि योग्य भूमि का प्रतिशत है। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में कृषि योग्य भूमि का जो प्रतिशत है वो कितना है? वो है आपका तेरह प्रतिशत। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। उत्तराखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल की बात करें तो उत्तराखंड राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, जो देश के कुल क्षेत्रफल का one point six nine percent है और इसमें लगभग तेरह परसेंट भूमि कृषि योग्य भूमि है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़ केशरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए गढ़ केशरी के नाम से जाने जाते हैं कौन? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है और इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में प्रमुख भूमिका निभाई थी अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा ने। अगला क्वेश्चन है, परिमार्जन नेगी किस खेल से संबंधित हैं? परिमार्जन नेगी जो है ये संबंध है किससे? चेस से, यानी कि शतरंज से। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और परिमार्जन नेगी के जन्म की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में उत्तराखंड में इनका जन्म हुआ था और इन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के कितने जिलों में बृहत हिमालय का फैलाव है? तो देखिए बृहत हिमालय का फैलाव कितने जिलों में है? उत्तराखंड राज्य के छह जिलों में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए बृहत हिमालय उत्तराखंड के छह जिलों, छह जिले कौन कौन से हैं? एक तो है आपका पिथौरागढ़ जिला, दूसरा है आपका उत्तरकाशी, उत्तरकाशी, तीसरा है टिहरी, चौथा है रुद्रप्रयाग, पांचवा है चमोली और छठा है आपका कौन सा? बागेश्वर। तो छह जिलों में ये फैला हुआ है आपका बृहत हिमालय, ये ध्यान रखेंगे। और पूर्व से पश्चिम तक ये छह जिलों में फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का कौन सा भाग वर्षा ऋतु में सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो ये जो भाग है ये कौन सा भाग है? ये है आपका बृहत हिमालय। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। उत्तराखंड का बृहत हिमालय भाग वर्षा ऋतु में सबसे कम वर्षा यानी कि 40 से लेकर 80 सेंटीमीटर यहाँ पे वर्षा होती है और राजपुर स्थान पर सामान्यतः सर्वाधिक वर्षा होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू हुई। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था ये कब लागू हुई? ये आपके 1874 में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था 1874 में लागू हुई और वर्तमान में यह उत्तराखंड के इकसठ परसेंट भाग पर लागू है और इस व्यवस्था में पटवारी, कानूनगो, नायब तहसीलदार, तहसीलदार, पराग, परगना अधिकारी, जिला अधिकारी व कमिश्नर को राजस्व के साथ पुलिस का काम भी करना होता है और कुमाऊं के कमिश्नर रैमजे ने इस व्यवस्था को शुरू किया था। ध्यान दीजिएगा किसने शुरू किया था? रैमजे ने, कमिश्नर रैमजे जो हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा फूलों की घाटी को विश्व धरोहर घोषित किया गया। तो देखिए यूनेस्को के द्वारा फूलों की घाटी को विश्व धरोहर स्थल कब घोषित किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 2005। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और फूलों की घाटी का जो क्षेत्रफल है ये सतासी दशमलव पाँच वर्ग किलोमीटर है और इसकी खोज इंग्लैंड के पर्वतारोही फ्रैंक स्माइथ ने कब की थी? जल्दी से आप कमेंट करके बताएँ कि कब इसकी खोज की गई थी फूलों की घाटी की। अगला क्वेश्चन देखें, हिमज्योति फाउंडेशन देहरादून का उद्देश्य है। तो देखिए हिमज्योति फाउंडेशन जो कि कहाँ पर स्थित है? देहरादून में है। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है मेधावी छात्रों की उत्तम शिक्षा, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए वर्ष 2005 में उत्तराखंड के तात्कालिक राज्यपाल सुदर्शन अग्रवाल ने हिमज्योति फाउंडेशन की स्थापना की और इस संस्था का मुख्य उद्देश्य मेधावी, इसके अलावा गरीब छात्रों को उत्तम शिक्षा प्रदान करवाना है। अगला क्वेश्चन देखें, छांगलेश प्रशस्ति प्राप्त हुई है। तो देखिए छांगलेश जो प्रशस्ति है ये प्राप्त हुई है, कहाँ से प्राप्त हुई है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा लाखा मंडल से। ऑप्शन बीस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। छांगलेश प्रशस्ति देहरादून के लाखा मंडल से प्राप्त हुई है और इसमें छांगलेश राजवंश की जानकारी मिलती है और इसे राजा छांगलेश ने उत्कीर्ण करवाया था। और देखिए लाखा मंडल जो है ये एक प्राचीन शिव मंदिर है जो कि देहरादून में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, केदारनाथ पुनर्निर्माण का कार्य नेहरू पर्वतारोहण संस्थान को आधिकारिक तौर पर कब सौंपा गया? तो देखिए केदारनाथ पुनर्निर्माण का जो कार्य है ये किसको? नेहरू पर्वतारोहण संस्थान को आधिकारिक तौर पर सौंपा गया और कब सौंपा गया ये बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 11 मार्च 2014 को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। 11 मार्च 2014 को केदारनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण का कार्य नेहरू पर्वतारोहण संस्थान को सौंप दिया गया और यह मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। ये ध्यान रखना है आपको, केदारनाथ मंदिर कहाँ पर है? रुद्रप्रयाग में है। अगला क्वेश्चन है, आराम करने वाले व्यक्ति की नाड़ी की दर आमतौर पर प्रति मिनट डैश धड़कन के बीच होती है। तो देखिए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का 60 से लेकर 75। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक बार ढाले जाने के बाद गर्म करके नर्म नहीं किए जा सकने वाले प्लास्टिक को क्या कहा जाता है? तो इससे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 1943 में विटामिन के के आविष्कार के लिए डैश को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा किसको? डोएजी एंड डैम को, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, Inside Ivy and Raw the Rolling Stone that Gathers Moss किताब के लेखक कौन थे? तो इस पुस्तक के लेखक थे कौन? के शंकरन नायर, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है आपका, एक अनाधिकृत कंप्यूटर प्रोग्राम एक अधिकृत कार्यक्रम की तरह व्यवहार करता है जिससे वह वास्तव में क्या कर रहा है उसे छुपाता है, इसे संभवतः कहते हैं। तो इसे कहा जाता है क्या? ट्रोजन हॉर्स। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। ट्रोजन हॉर्स एक अनाधिकृत कंप्यूटर प्रोग्राम है और यह एक अधिकृत कार्यक्रम की तरह व्यवहार करता है जिससे वह वास्तव में क्या कर रहा है उसे ये छुपाता है, अर्थात उसके वास्तविक कार्य के संबंध में जानकारी नहीं मिल पाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है? तो देखिए यमुना की सहायक नदी कौन सी नहीं है इनमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कल्याणी नदी, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। कल्याणी जो है ये यमुना की सहायक नदी नहीं है, जबकि केन, बेतवा, चंबल ये यमुना की सहायक नदियाँ है। यमुना जो है ये गंगा की प्रमुख सहायक नदी है जो कि यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वह मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के डैश जिले में पाई जाती है। तो वह मृदा जिसमें पोटास की कमी होती है ये उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है? ये पाई जाती है जौनपुर जिले में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जौनपुर जिले की मृदा में पोटास की कमी पाई जाती है और इसके अलावा आजमगढ़ और मरु जिलों की मृदा में भी पोटास की कमी पाई गई है, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में किसी न्यायाधीश के स्थानांतरण के लिए कौन प्राधिकृत है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश का स्थानांतरण किसी दूसरे न्यायालय में करने का अधिकार भारत के राष्ट्रपति को है और यह शक्ति अनुच्छेद 222 के अंतर्गत दी गई है राष्ट्रपति को, ये ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है आपका अशोक स्तंभ में उत्कीर्ण किए हुए शेर का मुख, जिसे भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया है, डैश के संग्रहालय में संरक्षित है। तो देखिए अशोक स्तंभ के अशोक स्तंभ में उत्कीर्ण किए गए शेर का जो मुख है इसे भारतीय सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया है और इसको कौन से संग्रहालय में संरक्षित किया गया है ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका राइट आंसर है सारनाथ, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक स्तंभ में उत्कीर्ण किए हुए शेर का मुख जिसे भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया, सारनाथ के संग्रहालय में इसको संरक्षित रखा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, चंदेल शासन के दौरान उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जीजक भक्ति या जय होटी के नाम से जाना जाता था। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रैक्टिस सेट काफ़ी महत्वपूर्ण है आपका। टोटली आयु के पैटर्न पर इसको तैयार किया गया है तो आप डेली से फॉलो कर सकते हैं या फिर आप सभी को ये जो प्रैक्टिस सेट है ये अल्टरनेट डेज पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। लेकिन आप Study with Aim पर प्लेलिस्ट बनाई है प्रैक्टिस सेट की तो इसे डेली भी देख सकते हैं, एक प्रैक्टिस सेट हर रोज़। तो आप सभी लोग एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट कर लीजिए Study with Aim का, और काफ़ी महत्वपूर्ण है ये प्रैक्टिस सेट आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए। और आप सभी को आज का ये प्रैक्टिस सेट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण क्लासेस आपको यहाँ पे दी जा रही है Study with Aim के द्वारा। और साथ ही साथ आप सभी को इस सेशन को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला क्वेश्चन है, चंदेल शासक के दौरान उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जीजक, भक्ति या जयकोटी के नाम से जाना जाता था? तो ये जो क्षेत्र था ये कौन सा क्षेत्र था? ये था आपका बुंदेलखंड। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए चंदेल शासन के दौरान उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र जेजाक भुक्ति यानी जीजक भक्ति या फिर जय होटी के नाम से जाना जाता था। चंदेल वंश की स्थापना की बात करें तो चंदेल वंश की स्थापना नौवीं शताब्दी में किसके द्वारा? नन्नुक के द्वारा। नन्नुक ने चंदेल वंश की स्थापना की थी और इसकी राजधानी कहाँ पर थी? खजुराहो में। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो देखिए राजस्व जो सुधार थे तो इनको सर्वप्रथम चलाया था किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्व सुधारों को खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी की गहरी रुचि थी। राजस्व जो सुधार थे तो इसमें खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी की गहरी रुचि थी और इसने अपने शासनकाल में किसानों पर घरी या फिर गिरी तथा चराई कर चरी लगाया था। तो देखिए ये ध्यान रखेंगे कौन कौन से कर इसने लगाए थे और अलाउद्दीन खिलजी को बाजार एवं मूल्य नियंत्रण के लिए भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस घटक से गुजरने पर प्रकाश की गति सबसे अधिक होगी? तो ये कौन सा घटक है? ये है आपका हवा, जहाँ से अगर प्रकाश गुजरेगा तो इसकी गति सबसे अधिक होगी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीसरी बौद्ध परिषद के शहर में आयोजित की गई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए तीसरी बौद्ध परिषद का जो आयोजन है ये किया गया था पाटलिपुत्र में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए मौर्य शासक अशोक के शासनकाल में तीसरी बौद्ध परिषद यानी कि इसको बौद्ध संगति भी बोला जाता है और बौद्ध संगति से आयोग के द्वारा अक्सर क्वेश्चन बनते हैं तो इसको ध्यान रखेंगे। तो बौद्ध संगति जो है ये मौर्य काल से संबंधित है। तो मौर्य शासक अशोक के शासनकाल में तीसरी बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ पर? पाटलिपुत्र में हुआ था और इस संगति का अध्यक्ष मोगली पुत्त तिस्स ने की थी। मोगली पुत्त तिस्स ने इसकी अध्यक्षता की थी इस संगति की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए भारतीय रिजर्व बैंक की जो स्थापना की गई वो कब की गई, इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 1935 में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। जी देखिए हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 में हुई थी और यह भारत का केंद्रीय बैंक है और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मुंबई में। मुंबई में इसका मुख्यालय है भारतीय रिजर्व बैंक का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चेमानचेरी कुन्हिरमण नायर निम्नलिखित में से किस नृत्य रूप के उल्लेखनीय नर्तक हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नृत्यों से अक्सर क्वेश्चन बनते हैं आयोग के द्वारा, तो इसलिए यहाँ पे नृत्यों से रिलेट करके क्वेश्चन रखे गए हैं। तो देखिए चेमानचेरी कुन कुन्हीरमण नायर निम्नलिखित में से किस नृत्य के रूप में उल्लेखनीय नर्तक हैं? तो ये जो उल्लेखनीय नर्तक हैं ये हैं आपके कथकली के। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो आप इसका राइट आंसर कमेंट करके बताइएगा, कथकली किस राज्य से संबंधित नृत्य है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, भारत के संविधान का भाग दो जो है इसमें अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक नागरिकता से ये संबंधित है। अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह नागरिकता से संबंधित है। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है, तो आपका यहाँ पे भाग सेकंड ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान के अनुच्छेद 24 के तहत डैश वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जा सकता। तो देखिए भारत के संविधान के अनुच्छेद 24 के तहत डैश वर्ष, कितने वर्ष के ये बच्चे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह वर्ष की आयु से कम बच्चों को किसी कारखाने में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जा सकता। और ये प्रावधान कौन सा अनुच्छेद करता है? अनुच्छेद 24। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया से संबंधित है? तो देखिए भारत के संविधान का कौन सा ये अनुच्छेद है? ये अनुच्छेद है आपका अनुच्छेद 55, जो कि राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया से संबंधित है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद 55 राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया से संबंधित है। राष्ट्रपति का चुनाव जो है ये एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति द्वारा मतदान से होता है, गुप्त मतदान के द्वारा होता है। और राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदन एवं राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन भारत में पहली लोकसभा के उपाध्यक्ष थे? तो देखिए भारत में पहली लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन थे? ये थे एम अनंत शयानम अयंगार। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, भारत की प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष एम अनंत शयनम अयंगार थे, जबकि प्रथम अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? प्रथम अध्यक्ष भी पूछा जाता है तो ये थे गणेश वासुदेव मावलंकर। इसको भी नोट कर लीजिएगा, गणेश वासुदेव मावलंकर जो थे ये प्रथम अध्यक्ष थे। यहाँ पे उपाध्यक्ष पूछा है तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की जो शक्ति है ये किसके पास है? ये है संसद के पास। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश की संख्या में वृद्धि की जाती है तो इसकी शक्ति किसके पास है? संसद के पास है। ये ध्यान रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्रैक्टिस सेट है, एंड तक बने रहें आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सीरिया की राजधानी है। तो देखिए, सीरिया की जो राजधानी है ये कहाँ पर स्थित है? दमिश्क में है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ की मुद्रा पूछी जाती है, दमिश्क की मुद्रा क्या है? तो सीरियन पाउंड तथा भाषा जो है यहाँ की कौन सी है? अरबी भाषा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, म्यांमार की मुद्रा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए, म्यांमार की मुद्रा की बात करें तो क्यात जो है ये म्यांमार की मुद्रा है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा रियाल जो है ये ईरान की, यमन जो है याद रखिएगा यमन भी एक मुद्रा है जो कि कहाँ की मुद्रा है? रियाल ईरान और यमन की मुद्रा है। रियाल जो है ये कहाँ कहाँ की मुद्रा? एक तो ईरान की मुद्रा है, दूसरा यमन की। रियाल हो गई ईरान और यमन की मुद्रा। इसके अलावा क्रोन की बात करें तो क्रोन जो मुद्रा है ये डेनमार्क और नॉर्वे की मुद्रा है। और नायरा जो है ये कहाँ की? ये नाइजीरिया की मुद्रा है। तो कौन सी मुद्रा कहाँ से संबंधित है ये ध्यान रखना है। म्यांमार की मुद्रा का नाम हो गया क्यात। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? तो देखिए, बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरने वाली जो आ, नदी है ये कौन सी नदी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, नर्मदा नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है। यह विंध्याचल पर्वत श्रेणियों के अमरकंटक से निकलकर खंबात की खाड़ी यानी कि अबर अरब सागर में ये नदी गिरती है। ये ध्यान रखेंगे किस खाड़ी में? खंबात की खाड़ी यानी अबर अरब सागर में ये नदी गिरती है। अगला क्वेश्चन है, मानवाधिकार कार्यकर्ता कीर्ति भारती किस सामाजिक बुराई के विरुद्ध लड़ाई में शामिल हैं? तो देखिए, मानवाधिकार कार्यकर्ता कीर्ति भारती किस सामाजिक बुराई के विरुद्ध लड़ाई में शामिल है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा बाल विवाह। देखिए, मानवाधिकार कार्यकर्ता कीर्ति भारती राजस्थान में बाल विवाह के विरुद्ध आंदोलन के लिए जानी जाती हैं और इन्हें सारथी ट्रस्ट की स्थापना की, इन्होंने सारथी ट्रस्ट की स्थापना की है।
किन्होंने मानवाधिकार कार्यकर्ता करती हैं भारती, जिन्होंने सामा, कौन से सामाजिक ट्रस्ट की स्थापना की है? किस ट्रस्ट की स्थापना की है? सारथी नामक ट्रस्ट की स्थापना की है, जो कि एक एनजीओ है, ये ध्यान रखेंगे। और जो बाल अधिकार, बाल विवाह, बाल शोषण, बालिका शिक्षा एवं अनाथ बच्चों के लिए कार्य कर रही हैं, तो ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, खून में कुछ कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त के थक्के का गठन होता है, इन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? तो देखिए जो साइंस के क्वेश्चन है वो आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है, तो यहाँ पे प्रैक्टिस सेट में ऐड कर दिए हैं, तो आंसर मैं बता देती हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्रोम्बोसाइट्स, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस टिहरी नरेश ने उत्तरकाशी स्थित विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह ने उत्तरकाशी स्थित विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया था और उत्तरकाशी को प्राचीन समय में विश्वनाथ की नगरी कहा जाता था, ये नो पॉइंट आप ध्यान रखिए। और और जो आपके सुदर्शन शाह हैं, इन्होंने विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कब किया था ये भी पूछा जा सकता है। तो ये वर्ष था अठारह सौ सत्तावन का। अठारह सौ सत्तावन में सुदर्शन शाह ने विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी की स्थापना वर्ष हुई। तो देखिए राष्ट्र राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी की स्थापना हुई थी किस वर्ष? इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए राष्ट्रपति कांग्रेस पार्टी की स्थापना 25 मई 1999 को की गई थी और इसके संस्थापक सदस्यों में कौन-कौन थे? शरद पवार थे, पी ए संगमा थे, इसके अलावा तारिक अनवर थे। तो ये प्रमुख थे इनके संस्थापक सदस्यों में से। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष पूछे जा सकते हैं, तो आप कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर जिन लोगों को आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने, उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद 25 से लेकर 28 में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। ये ध्यान रखेंगे, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किसमें दिया गया है ये भी आपको पता रहना चाहिए। और अनुच्छेद 25 के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने व उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 1917 में महात्मा गांधी ने डैश खेड़ा जिले के किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह का आयोजन किया था। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। वर्ष 1917 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह का क्या किया था, आयोजन किया था। तो खेड़ा जो है ये आपके गुजरात राज्य में स्थित है और इसे खेड़ा सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। जो ये सत्याग्रह किया गया था इसे खेड़ा सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ किसानों ने बड़े हुए लगान के विरुद्ध क्या किया था? आंदोलन किया था। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आंध्र प्रदेश में काकतीय वंश की किस रानी को वारंगल क्षेत्र पर शासन किया? किस रानी ने वारंगल क्षेत्र पर शासन किया, ये बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, रुद्रमा देवी। देखिए आधु-, आधुनिक आंध्र प्रदेश की काकतीय वंश की रानी रुद्रमा देवी ने कब, किस शताब्दी में? तेरहवीं शताब्दी में वारंगल क्षेत्र पर शासन किया था। और यह किसकी पुत्री थी? गणपति की पुत्री थी। जो रुद्रमा देवी थी ये गणपति की पुत्री थी। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? गरुड़ शिला कहाँ पर स्थित है? सेशन अभी भी शेयर नहीं किया है आप सभी लोगों ने, तो जल्दी से मिलकर शेयर कर दीजिए। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सेशन है आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए, तो एंड तक आप सभी लोग इस सेशन को फॉलो कीजिए। और गरुड़ शिला कहाँ पर स्थित है इसका आंसर भी बताएं, जिन लोगों को आंसर आ रहा है। कुछ क्वेश्चन के आंसर तो आप भी बताइए ना। तो गरुड़ शिला जो है ये कहाँ पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बद्रीनाथ में। बद्रीनाथ में स्थित है आपकी गरुड़ शिला। गरुड़ शिला बद्रीनाथ में स्थित है। गरुड़ शिला के अतिरिक्त नारद शिला, नरसिंह शिला, ब्रह्म कपाल शिला भी यहीं पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लद्दाख में पाया जाने वाला यूरेनियम किस संसाधन का उदाहरण है? तो देखिए लद्दाख में जो पाया जाने वाला यूरेनियम है वो किस संसाधन का उदाहरण है ये बताना है। तो ये है संभव संसाधन का उदाहरण। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए संभव संसाधन क्या होते हैं ये भी जान लीजिए। संभव संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनकी खोज तो हो चुकी है परंतु उनको प्रयोग में नहीं लाया गया है, तो ये होते हैं आपके संभव संसाधन। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो देखिए मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी बतानी है तो ये है फीमर। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में महिलाओं को पंचायतों में 50% आरक्षण कब दिया गया था? तो देखिए काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है। उत्तराखंड में महिलाओं को पंचायतों में 50% का आरक्षण दिया गया है और ये आरक्षण दिया गया 12 मार्च 2008 को। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिरोध को मापने की इकाई क्या है? तो ये भी आपका साइंस का क्वेश्चन है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। प्रतिरोध को मापा जाता है किसके द्वारा? ओम के द्वारा, ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, पेंट यानी कि पीईटी एक बहुत सुपरिचित प्रकार का डैश है, इसका उपयोग बोतल बनाने के लिए किया जाता है। तो देखिए ये पेंट जो है ये बहुत सुपरिचित प्रकार का क्या है? ये है आपका पॉलीएस्टर। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ऑक्सीजन से भारी होती है? तो ऑक्सीजन से भारी होती है कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में चैती गाथाएं संबंधित हैं। तो उत्तराखंड राज्य में जो चैती गाथाएं हैं ये किससे संबंधित है? ये मायके के प्रति प्रेम, सदई और फ्योली किससे संबंधित है बताएं आंसर करके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में चैत्र महीने में गाए जाने वाले विशिष्ट गीतों का संग्रह चैती गाथा कहलाता है और इसमें फ्योली, मायके के प्रति प्रेम गीत तथा सदई यानी कि भाई बहन के पवित्र प्रेम गीत प्रमुख हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सांची का स्तूप का निर्माण कराया था किसने? अशोक ने। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। सांची के स्तूप का निर्माण मौर्य सम्राट अशोक ने करवाया था और यह बौद्ध धर्म से संबंधित स्तूप है जो कि किस राज्य में स्थित है पूछा जाए तो ये है आपके मध्य प्रदेश राज्य में। तो ये भी आपको पॉइंट ध्यान में रखना है। जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं तो आप हो सके तो इन्हें नोट डाउन कर लीजिए, फिर रिवाइज करते रहें। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राज्य सिक्किम किस देश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? तो भारतीय राज्य सिक्किम जो है ये किस देश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? बांग्लादेश के साथ। देखिए सिक्किम बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता। सिक्किम की सीमा चीन से लगती है। इसके अलावा किससे लगती है? इसके अलावा नेपाल से भी लगती है और भूटान से भी लगती है, लेकिन बांग्लादेश से नहीं लगती है। और देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन है और आपको अल्टरनेट डेज पे प्रोवाइड कराया जा रहा है और ये आज आपका नवा प्रैक्टिस सेट है। जिन लोगों ने पुराने प्रैक्टिस सेट इनको सॉल्व नहीं किया है तो studywithaim पर विजिट करके आप देख लीजिए पुराने प्रैक्टिस सेट काफ़ी यूनिक ये प्रैक्टिस सेट बनाए गए हैं, सभी आगामी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसके अलावा आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिए जा रहे हैं और अभी तक आप सभी को पाँच previous year question paper solve करा दिए गए हैं और उसको भी आप देख सकते हैं। studywithaim पर प्लेलिस्ट अपडेट कर दी गई है सारी, तो वहाँ पे आप विजिट करके देख लीजिए। अगला है चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार से लगभग डैश भाग है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है एक बट्टा चारवां भाग। अगला क्वेश्चन है, नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी के निकटतम तारा कौन सा है? तो देखिए नासा के अनुसार बताना है कि सूर्य के बाद पृथ्वी का जो निकटतम तारा है ये कौन सा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी का निकटतम जो तारा है ये कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी है और यह पृथ्वी से लगभग 4.2 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पटाखा किस देश की मुद्रा है? तो देखिए पटाखा जो मुद्रा है ये है किस देश की? मकाऊ देश की। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, पटाखा मकाऊ देश की मुद्रा है। और पनामा की बात करें तो ये पनामा लाओस तथा मैक्सिको की मुद्राएं हैं। और इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका की मुद्रा क्या है? डॉलर है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और लाओ पिक जो है, लाओ पिक तथा मैक्सिकन ये पैसो है, तो ये आपको ध्यान में रखना है।
तो ये आपका मकाऊ जो हो गया, ये किस देश की मुद्रा है? मक सॉरी, पटाखा जो है ये मकाऊ देश की मुद्रा है। इसके अलावा पनामा, लाओस और मैक्सिको की बात करें तो पनामा, लाओस और मैक्सिको जो मुद्राएँ हैं ये संयुक्त राज्य अमेरिका और इसके अलावा अलावा लाको किप, लाओ किप और मैक्सिकन पेस, पेसो की मुद्राएँ हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के राष्ट्रपति द्वारा चरित्र को बदलो, चरित्र को बदले बिना सजा की मात्रा को कम करना अनुच्छेद बहत्तर को डैश कहा जाता है। तो इसको कहा जाता है क्या? इसका राइट आंसर हो जाएगा परिहार, इसको परिहार बोला जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार प्राप्त है, जिसके अनुसार राष्ट्रपति द्वारा दंड की मात्रा को उसकी प्रकृति अथवा चरित्र को बदलने के बिना, बदले बिना, चरित्र को बदले बिना कम करना परिहार कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? तो भारतीय संविधान के कौन सा ये अनुच्छेद है जिसके तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? ये अनुच्छेद है अनुच्छेद छियासठ, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव भारतीय संविधान के अनुच्छेद छियासठ के तहत होता है और इसके अनुसार राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है जिसमें संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य सम्मिलित होते हैं। चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा एवं गुप्त मतदान से होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है? तो देखिए इनमें से वेब ब्राउज़र नहीं है आपका गूगल, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और गूगल जो है ये एक सर्च इंजन है जिसका उपयोग इंटरनेट पर किसी भी विषय से संबंधित जानकारियों के लिए किया जाता है, जबकि वेब ब्राउज़र एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखें, अगला है आपका यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो यात्री जो इब्न बतूता था ये मोरक्को से आया हुआ था, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। इब्न बतूता मोरक्को यानी अफ्रीका का यात्री था, वह मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया और सुल्तान तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। सुल्तान तुगलक के समय प्रमुख घटनाओं को इसने अपनी पुस्तक रेहेला रेहेला में उद्धृत किया है, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार डैश के पास है। तो देखिए सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार किसके पास है भारत में? भारत सरकार के पास, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा की टकसालों में सिक्कों की ढलाई की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ज्ञान प्राप्त करने के बाद सिद्धार्थ को किस रूप में जाना जाने लगा? तो देखिए ज्ञान प्राप्त जब कर लिया सिद्धार्थ ने तो इन्हें जाना जाने लगा बुद्ध के रूप में, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कई वर्षों तक कठोर तपस्या के पश्चात सिद्धार्थ, सिद्धार्थ जो है इन्हें ज्ञान प्राप्ति हुई और ज्ञान प्राप्ति के पश्चात सिद्धार्थ गौतम बुद्ध कहलाए। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल पुस्तक के लेखक बताने हैं। यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर है R S Tolia, doctor R S Tolia British Kumaon Garhwal नामक पुस्तक के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए विकल्पों में जो भिन्न है उसका चयन करें। तो देखिए, आँख, आंत, फेफड़ा, गुर्दा, तो इनमें से जो डिफरेंट है वो चुन लेना है आपको। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आँख, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। बाकी आंत, गुर्दा, फेफड़ा ये सभी पेट में होते हैं, लेकिन आँख जो होता है ये स्कल यानी फेस में होता है, ये ध्यान रखेंगे। अगला है, यदि किसी विशिष्ट कोड भाषा में इसको ये लिखा जाता है, इस रूप में कोडित किया जाता है, तो उसी कोड में इसे क्या लिखा जाएगा ये बताना है, किस रूप में इसका कोड होगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन बी। आपको शुरू के प्रैक्टिस सेट में ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना सिखाया है मैंने, तो रोज़ रोज़ पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि काफ़ी समय लग जाता है इसको सॉल्व करने में, तो इसीलिए आप पुराने प्रैक्टिस सेट नंबर वन या नंबर टू प्रैक्टिस सेट में आपको ये सॉल्व करना सिखा दिया है मैंने, तो सभी में ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप पुराने प्रैक्टिस सेट को भी फॉलो कीजिए। अगला है, विक्रम ने वेधा से कहा, मैं एकल समुद्र तट पर जिस लड़के से मिला वह मेरी माँ के पति के भाई का सबसे छोटा पुत्र है। लड़के का विक्रम के साथ रिश्ता क्या है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चचेरा भाई, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रिया जो वीनो, मनो और राज पांच व्यक्ति हैं। प्रिया जो वीनो, मनो और राज पांच व्यक्ति हैं जो एक दिन एक इंटरव्यू के लिए उपस्थित होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि उसी क्रम में वीनो इंटरव्यू के लिए उपस्थित होने वाला न तो पहला व्यक्ति है न ही अंतिम। राज से पहले और मनो के बाद तीन व्यक्ति इंटरव्यू के लिए उपस्थित हुए। प्रिया जो बाद में इंटरव्यू के लिए उपस्थित हुई, इंटरव्यू के लिए उपस्थित होने वाला आखिरी व्यक्ति कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? प्रिया, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आखिरी जो व्यक्ति है वो है प्रिया। और लास्ट क्वेश्चन है आज के इस प्रैक्टिस सेट का कि एक व्यक्ति 30 किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, फिर 45 दक्षिणावर्त मुड़ जाता है और फिर 20 किलोमीटर चलता है, फिर 90 डिग्री वामावर्त मुड़ जाता है और 10 किलोमीटर चलता है। इस समय उसका मुँह किस दिशा में है ये बताना है। तो देखिए इसका मुँह है किस दिशा में? दक्षिण पूर्व दिशा में। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ओके गाइज, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। पाँच बजे आप सभी को हिंदी की क्लास प्रोवाइड कराई गई थी, जो जिन लोगों ने हिंदी की क्लास नहीं देखी है तो वो देख लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।